Hello everyone, I am possible class में आप सभी का स्वागत है। तो बिना स्क्रॉल किए आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर बताना है और उसके बाद ही स्क्रॉल करके जाना है। ओके, अगर सारे आंसर्स आपको आते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि मैडम ये तो बहुत ईजी था। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले जो फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक का क्वेश्चन है हम लोग ने पहले डिस्कस कर लिया है। आज हम छः से लेकर दस के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं ताकि वीडियो ज़्यादा बड़ी भी ना हो और पकाओ भी ना हो और आपको मज़ा भी आए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो सिक्स क्वेश्चन है ये है CDP का क्वेश्चन और एज पर लॉरेंस कोहलबर्ग के according children's moral reasoning is controlled by external rewards और पनिशमेंट इन विच स्टेज। तो देखिए कोहलबर्ग के बारे में मैंने अभी दो तीन दिन पहले ही मैंने वीडियो डाला था जिसके ऊपर मुझे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया, तो आप जाके देख सकते हैं कोहलबर्ग की थियरी। और देखो इसमें क्या बताया गया है, रिवॉर्ड और पनिशमेंट की स्टेज के बारे में बताना है कि ये कौन सी स्टेज है जिसमें बच्चा क्या करता है, अपने को कंट्रोल करता है गलती करने से, क्योंकि बच्चे को डर है कि उसे क्या मिलेगा, पनिशमेंट मिलेगा। तो ये कौन सा स्टेज है, pre operational, conventional, post conventional या moral relativism. So the correct answer is pre operational. Pre operational is the stage जहां बच्चे को डर रहता है पनिशमेंट का, इसलिए बच्चा कोई गलती ही नहीं करता, उसे अच्छे बनने का शौक चढ़ा रहता है इस एज में। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की अगर हम बात करें, so according to Jean पियाजे, according to Jean पियाजे human baby is born with some instincts and reflexes termed as. तो जीन पियाजे ने कहा है कि बच्चा जो है वो जब पैदा होता है तो उसके पास कुछ ना कुछ तो होता है, ठीक है। तो उसके पास क्या होता है, अकोमोडेशन, स्कीमा, माइंड मैप या ऑपरेशन। बच्चा छोटा है तो भाई ऑपरेशनल थिंकिंग तो नहीं कर सकता, माइंड मैप भी नहीं कर सकता क्योंकि बच्चा जस्ट पैदा ही हुआ है। अकोमोडेशन उसके दिमाग में भी कुछ नहीं होगा, ठीक है। स्कीमा उसके पास रहेगा, उसके पास क्या रहेगा, दिमाग, और दिमाग में बहुत सारे अलग अलग स्कीमा रहेंगे। इस स्कीमा को ही हम क्या करेंगे, बोल बोल के बोल बोल के सब अच्छी अच्छी बातें फिट करेंगे। So the correct answer is schema. छोटे बच्चे के पास क्या होता है, वो स्कीमा लेके पैदा होते हैं और हम इनको झुंझुना पकड़ा देते हैं खेलने के लिए, राइट। चलिए आते हैं एट्थ वाले क्वेश्चन पे। According to Lev Vygotsky, new knowledge is constructed in the zone between. तो कौन से जोन में बच्चे का न्यू नॉलेज जो है वो कंस्ट्रक्ट होता है? ओके, तो आपको बताना है what a child knows and is capable of knowing, बच्चा जो है कौन से जोन में अपने नॉलेज को, न्यू नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करेगा। Okay, what, what a child knows, बच्चा क्या जानना चाहता है और उसकी कैपेबिलिटी, उसकी मतलब समर्थता कितनी है उस चीज़ को जानने के लिए, या फिर what a child knows and what is, what is much beyond her reach. बच्चा क्या जानना चाहता है बट जो भी जानना चाहता है वो उसके पहुंच के बाहर है, वो इस चीज़ को जान ही नहीं सकता। तो क्या तब बच्चा अपने नॉलेज को कंस्ट्रक्ट कर सकता है? What a child wants to know and what the teacher think should be know. बच्चा क्या जानना चाहता है और टीचर क्या जनवाना चाहती है, तो क्या बच्चा अपने नॉलेज को कंस्ट्रक्ट कर पाएगा? नहीं, जो बच्चा जानना चाहता है उसी को हमें बच्चे को क्या करना है, सार्थक बनाना है, बच्चे को कैपेबल बनाना है उस चीज़ को और जानने के लिए और अपने क्रिटिकल थिंकिंग को यूज़ करने के लिए। तो बिना फोर्थ को पढ़े हुए फर्स्ट क्वेश्चन is, first जो ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। ओके, बच्चा जो है कौन से जोन में रहेगा तो बच्चा अपने नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करेगा, जब वो जो चीज़ को जानना चाहता है, जिस चीज़ में वो कैपेबल है, तभी वो बच्चा जो है अपने नॉलेज को कंस्ट्रक्ट कर पाएगा। ओके, चलिए आते हैं नाइन्थ वन पे। तो नाइन्थ क्वेश्चन तो है बहुत बड़ा है। A child in the classroom hits his and her classmates in the same way that he and she has seen being punished at home. तो देखिए एक बच्चा है क्लास में, तो वो क्लास में बच्चा जो है अच्छा बिहेव नहीं कर रहा है अपने फ्रेंड्स लोग के साथ में, और ऐसा ही बिहेव वो घर पे भी करता है। ओके, उसके घर पे भी ऐसा ही बर्ताव किया जाता है, जैसा बर्ताव वो स्कूल में कर रहा है वैसा ही बर्ताव घर पे उसके साथ किया जाता है। तो ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है? कंस्ट्रक्टिविज्म का है, ऑब्जर्वेशनल लर्निंग का है, सोशल कंस्ट्रक्टिव, कंस्ट्रक्शंस का है या ह्यूमनिस्टिक लर्निंग का है? बचाइए, बताइए आप लोग। बच्चा जो है अपने सहपाठियों के साथ गलत तरीके से व्यवहार कर रहा है क्योंकि ऐसा ही व्यवहार उसके साथ उसके घर में होता है। ओके, तो ये क्या होगा? So the correct answer is, इसमें से आधे बच्चे बोलेंगे कि मैडम ये तो ऑब्जर्वेशनल लर्निंग होगा। ओके, क्योंकि बच्चे ने ऑब्जर्व किया अपने पेरेंट्स को तब जाके उसने स्कूल में ऐसा बिहेव किया, राइट। पर ऐसा नहीं है, ये किसका पार्ट है? सोशल कंस्ट्रक्शन का पार्ट है, राइट। सम, जो पेरेंट्स है या जो हम भी हैं वो किसके हम हिस्से हैं? सोशल, सोशल के हिस्से हैं, हम समाज के हिस्से हैं। So the correct answer is social constructions. चलिए देखते हैं tenth one, child centre classroom. इसमें से आपको चाइल्ड सेंटर क्लासरूम बताना है कौन सा होता है। Have provisioning for a lot of resources, बच्चे को बहुत सारा रिसोर्स प्रोवाइड करना चाइल्ड सेंटर क्लासरूम होता है। Be based on flexible grouping, बच्चा अपने हिसाब से ग्रुपिंग कर सकता है, जिस ग्रुप में जाना चाहे उस ग्रुप में जा सकता है, जो करना चाहे वो कर सकता है। ये होगा चाइल्ड सेंटर क्लासरूम। या हमें सिर्फ यूज़ करना है टेक्स्ट बुक, टेक्स्ट बुक तो बिल्कुल यूज़ ही नहीं करना है, right. Have children as active participant, बच्चा जो है एक्टिव पार्टिसिपेंट होना चाहिए।
और हमें एक फिक्स्ड करिकुलम यूज़ करना चाहिए ताकि बच्चा जो है अच्छे से समेटिव असेसमेंट दे पाए। तो भाई असेसमेंट को भी हमें कभी प्रमोट नहीं करना है। तो A first second and fourth one is right, मतलब ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही है। अगर हम ग्यारहवें की बात करें, as per the theory of Howard Gardner's, so Howard Gardner's की थियरी क्या है? Intelligence is a unitary construct. Okay, intelligence is a gen, uh, generic ability that depends on accumulated knowledge and experience. Intelligence can be categorized into three primary mental ability. या intelligence can be divided into several independent intelligence, each one of which has a unique biological basis. तो देखिए, अगर हम हिंदी में देखें तो बुद्धि जो है वो एक एकांकिक रचना है। बुद्धि एक व्यापक क्षमता है जो संचित ज्ञान और अनुभव पर निर्भर है। बुद्धि को तीन प्राथमिक मानसिक, मानसिक क्षमताओं में वर्गीकृत किया जा, जा सकता है। बुद्धि को विविध स्वतंत्र बुद्धियों में विभाजित किया जा सकता है, जिसके प्रत्येक का एक अद्वितीय जैविक आधार है। तो सबसे सही क्या लग रहा है आपको? फोर्थ वाला ही सही लग रहा है। और जो हॉवर्ड गार्डनर है उन्होंने यही बोला है कि जो बुद्धि है ना वो स्वतंत्र रूप से विभाजित किया जा सकता है। Okay, so the option number fourth is correct. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है चैनल को सब्सक्राइब कर लो और लाइक कमेंट शेयर जरूर करो। Thank you, thank you so much everyone.